कर्ण वध के समय जो हुआ वो दिल दहलाने वाला था। गुरु द्रोणाचार्य के मारे जाने के बाद duryodhan की कौरव सेना का कर्णधार Suryaputra karn हुआ। दूसरी तरफ पांडव सेना का आधिपत्य arjun को मिला। कर्ण और arjun में भांति भांति के अस्त्र शस्त्रों की मारकाट से युक्त महाभयानक युद्ध हुआ, जो देवासुर संग्राम को भी मात करने वाला था। कर्ण और arjun के संग्राम में कर्ण ने अपने बाणों से शत्रु पक्ष के बहुत से वीरों का संहार कर डाला। कुरुक्षेत्र युद्ध के सत्रहवें दिन से पहले तक कर्ण का युद्ध arjun के अतिरिक्त सभी पांडवों से हुआ था। उसने महाबली भीम सहित सभी पांडवों को एक एक करके रण में परास्त भी किया था। कहा जाता है कि yudhsthir दो बार युद्ध भूमि से पलायन कर गए थे। कई बार तो भीम yudhsthir नकुल सहदेव युद्ध में वध करने योग्य अपने काबू में पाकर भी Suryaputra karn ने माता कुंती को दिए वचनानुसार उसने किसी भी पांडव का वध नहीं किया था। युद्ध के सत्रहवें दिन के युद्ध में आखिरकार वो घड़ी आ ही गई जब कर्ण और arjun अपने अंतिम युद्ध में आमने सामने आ गए। इस भयानक एवं रोमांचकारी संग्राम में दोनों ही बराबर थे। कर्ण को उसके गुरु परशुराम द्वारा विजय धनुष आशीर्वाद स्वरूप प्राप्त था, जिसको स्वयं विश्वकर्मा ने बनाया था। duryodhan के निवेदन पर पांडवों के मामा शल्य कर्ण के सारथी बनने के लिए तैयार हुए। दरअसल arjun के सारथी स्वयं श्री कृष्ण थे और कर्ण किसी भी मामले में arjun से कम न हो, इसके लिए शल्य से सारथी बनने का निवेदन किया गया, क्योंकि उनके अंदर वे सभी गुण थे जो एक योग्य सारथी में होने चाहिए। युद्ध के दौरान arjun के बाण कर्ण के रथ पर लगे और उसका रथ कई गज पीछे खिसक गया। लेकिन जब कर्ण के बाण arjun के रथ पर लगे तो उसका रथ केवल कुछ ही बालिश हथेली जितनी दूरी दूर खिसका। इस पर श्री कृष्ण ने कर्ण की प्रशंसा की। इस बात पर चकित होकर arjun ने कर्ण की इस प्रशंसा का कारण पूछा, क्योंकि उसके बाण रथ को पीछे खिसकाने में अधिक प्रभावशाली थे। तब कृष्ण ने कहा कि कर्ण के रथ पर केवल कर्ण और शल्य का भार है, लेकिन arjun के रथ पर तो स्वयं वे और हनुमान विराजमान है, और तब भी कर्ण ने उनके रथ को कुछ बालिश पीछे खिसका दिया। इसी प्रकार कर्ण ने कई बार arjun के धनुष की प्रत्यंचा काट दी, लेकिन हर बार arjun पलक झपकते ही धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ा लेता। इसके लिए कर्ण arjun की प्रशंसा करता है और शल्य से कहता है कि वो अब समझा कि क्यों arjun को सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर कहा जाता है। कर्ण और arjun ने दैवीय अस्त्रों को चलाने के अपने अपने ज्ञान का पूर्ण उपयोग करते हुए बहुत लंबा और घमासान युद्ध किया। कर्ण द्वारा arjun का सिर धड़ से अलग करने के लिए नागास्त्र का प्रयोग किया गया, लेकिन श्री कृष्ण द्वारा सही समय पर रथ को भूमि में थोड़ा सा धसा लिया गया, जिससे arjun बच गया। इससे नागास्त्र arjun के सिर के ठीक ऊपर से उसके मुकुट को छेदता हुआ निकल गया। नागास्त्र पर उपस्थित अश्वसेना नाग ने कर्ण से निवेदन किया कि वो उस अस्त्र का दोबारा प्रयोग करे ताकि इस बार वह arjun के शरीर को बेधता हुआ निकल जाए, लेकिन कर्ण माता कुंती को दिए वचन का पालन करते हुए उस अस्त्र के पुनः प्रयोग से मना कर देता है। यद्यपि युद्ध गतिरोधपूर्ण हो रहा था, लेकिन कर्ण तब उलझ गया जब उसके रथ का एक पहिया धरती में धंस गया ब्राह्मण के श्राप के कारण। वो अपने को दैवीय अस्त्रों के प्रयोग में भी असमर्थ पाता है, जैसा कि उसके गुरु परशुराम का श्राप था। तब कर्ण अपने रथ के पहिए को निकालने के लिए नीचे उतरता है और arjun से निवेदन करता है कि वह युद्ध के नियमों का पालन करते हुए कुछ देर के लिए उस पर बाण चलाना बंद कर दे। तब श्री कृष्ण arjun से कहते हैं कि कर्ण को कोई अधिकार नहीं है कि वह अब युद्ध नियमों और धर्म की बात करे, जबकि स्वयं उसने भी अभिमन्यु वध के समय किसी भी युद्ध नियम और धर्म का पालन नहीं किया था। उन्होंने आगे कहा कि तब उसका धर्म कहाँ गया था जब उसने दिव्य जन्मा द्रौपदी को पूरी कुरु राजसभा के समक्ष वैश्या कहा था। द्युत क्रीड़ा भवन में उसका धर्म कहाँ गया था? इसलिए अब उसे कोई अधिकार नहीं कि वो किसी धर्म या युद्ध नियम की बात करे। और उन्होंने अर्जुन से कहा कि अभी कर्ण असहाय है, ब्राह्मण का श्राप फलीभूत हुआ, इसलिए वो उसका वध करे। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि यदि इस निर्णायक मोड़ पर अभी तुमने कर्ण को नहीं मारा तो संभवतः पांडव उसे कभी भी नहीं मार सकेंगे और यह युद्ध कभी भी नहीं जीता जा सकेगा। तब अर्जुन ने अंजलिका अस्त्र नाम के एक दैवीय अस्त्र को प्रकट कर उसका उपयोग करते हुए कर्ण का सिर धड़ से अलग कर दिया। कर्ण के शरीर के भूमि पर गिरने के बाद एक ज्योति कर्ण के शरीर से निकली और सूर्य में समाहित हो गई। कर्ण की मृत्यु के समाचार मिलते हैं duryodhan भूमि पर गिर पड़ा, गांधारी रोने और चिल्लाने लगी और देवी कुंती भी फूट फूट कर रोने लगी थी। कर्ण की दो पत्नियां भी कर्ण वध के समाचार मिलते ही रोती बिलखती युद्ध भूमि की ओर दौड़ पड़ी थी। आकाश में कर्ण के पिता सूर्य देव दुखी होकर जल्दी ही अस्त हो गए। उनके साथ कई देवता शोक में डूब गए। इस प्रकार महादानी महाबली श्रेष्ठ धनुर्धर महारथी Suryaputra karn का अस्त हो गया था। दोस्तों, आपकी कर्ण के बारे में क्या राय है? क्या कर्ण के साथ जो हुआ वो सही था? आप क्या मानते हैं, हमें जरूर बताएं। दोस्तों, mahabharat की ऐसी रोचक बातें जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।